सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। Class ninth mathematics NCERT exercise 1.3, आगे इंट्रो लिखा हुआ है, Introduction, मतलब इसकी केवल बातें बताई जाएंगी, एक्सरसाइज पे हम नहीं पहुंचेंगे, केवल उसका बताएंगे परिचय कि कौन था, एक समय की बात है, एक एक्सरसाइज 1.3 हुआ करती थी जिसके चाचा का नाम था दशमलव डेसिमल, ये सब बताया जाएगा। खैर देखिए, हमने लिखा है Real number, वास्तविक संख्याएं, ये होती क्या है। इसके पहले वाले वीडियोस में आपने Number System के बारे में पढ़ा है, वो हम नहीं बताएंगे। आपने पढ़ा है कि 1 2 3 ऐसी संख्याएं होती थी जिनको कि आप कहते थे नेचुरल नंबर, ठीक है, काउंटिंग नंबर्स, वास्तविक क्या कहते थे उसको, नेचुरल नंबर को हिंदी में क्या कहते हैं, प्राकृतिक संख्याएं। उसको किससे इंडिकेट करते थे, एन। अब आपने कहा आप तो क्या नहीं बताएंगे, और नहीं बता रहे हैं, लगभग शॉर्ट में बता रहे हैं। और जब इसमें जीरो बढ़ा देते थे, जीरो वन टू थ्री, तो ये क्या हो जाता था, होल नंबर, यानी कि पूर्ण संख्याएं। अगर संख्या जीरो भी हो, इधर वन टू भी हो और इधर माइनस वन भी हो, तीनों इनको हम कैसे लिखते थे, जेड से लिखते थे, या हमने कहा था आई से भी लिख सकते हैं, वैसे तो मेन जेड होता है। इसको कहते थे पूर्णांक, इंटीजर कहते थे, ठीक है। फिर हमने कहा था जिन संख्याओं को पी अपान क्यू के रूप में ले सकते हैं उन्हें हमने इंडिकेट किया था क्यू से, इसको कहते हैं रेशनल नंबर, परिमेय संख्याएं। और जिनको पी अपान क्यू के रूप में नहीं ले सकते उन्हें हम अपरिमेय संख्या कहते हैं। ये सभी संख्याओं की जो खानदान है, इन खानदान को कहते हैं Real number, वास्तविक संख्याएं। मतलब वन भी हो, टू भी हो, वन बाई टू भी हो, जीरो पॉइंट वन टू भी हो, अंडर रूट टू भी हो, रूट फाइव भी हो, कुछ भी हो, ये सब माइनस फाइव भी हो, माइनस सेवन बाई टू भी हो, सब आपकी संख्याएं कैसी हैं, Real number है। लेकिन शर्त ये है कि अंडर रूट के अंदर माइनस में संख्या नहीं होनी चाहिए, अदरवाइज वो Real number नहीं होगी। तो जब आपसे Real number की बात करेंगे, वास्तविक संख्या की बात करेंगे, तो आप समझ जाइएगा कि वो कोई भी संख्या हो सकती है, रूट में हो सकती है, घनमूल हो सकता है, क्यूब रूट हो सकता है, स्क्वायर रूट है, अपान में हो सकता है, निगेटिव हो सकता है, डेसिमल में हो सकता है, दशमलव में हो सकता है, लेकिन रूट के अंदर निगेटिव नहीं हो सकता, माइनस नहीं हो सकता, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो उन नंबर्स को जो डेसिमल में लिखते हैं ना, दशमलव में, वो कैसे लिखते हैं और उसको लिखने से उनका नाम क्या होता है, ठीक है। भाई जैसे होता ना कि लंबा आदमी तो क्या नाम रखा जाएगा, लंबू, छोटा है तो ठिंगनू, सर में बाल नहीं है तो गंजा, नहीं मतलब तो मैं ऐसे ही कह रहा हूँ, तो मतलब उनके नेम नामनक्लेचर होता ना इससे अपने, तो उनके नाम कैसे रखेंगे उन्हीं के बारे में हम बात करने जा रहे हैं। आइए ध्यान से समझिएगा, हम कुछ नंबर्स के बारे में ऐसे हवम बात करते हैं, नहीं हवम मतलब लिखेंगे यहाँ पर, हवम बात करते हैं। जैसे मैं आपसे कहूँ कि 10 को 3 से डिवाइड करो, भाग करिए। बोले अरे वाह, नाइन्थ क्लास में इतना छोटा पिद्दी भर का डिवाइड करिए। हाँ, पिद्दी भर का डिवाइड करिए। तो आप 3 से डिवाइड करेंगे 10 को, तीन इक्कम तीन, एक आएगा पॉइंट जीरो, तीन इक्कम तीन त्रका नौ, तीन, तीन त्रका एक आएगा जीरो, तीन त्रका नौ, एक आएगा जीरो, तीन त्रका नौ, यानी इसको one point three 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 tick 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 tick, क्या कभी खत्म होगा? नहीं खत्म होगा। ठीक, चलिए इसको छोड़ देते हैं, इसको छोड़ देते हैं, छोड़ मतलब इसको रब नहीं कर देते हैं। अगली संख्या हम 7 को 8 से डिवाइड करते हैं, 7 को 8 से डिवाइड करते हैं, तो 8 से डिवाइड करो 7 को, तो क्या आएगा? 0, यहाँ पॉइंट खिलाएंगे, यहाँ 0 आएगा, क्या होगा? सतवट छप्पन, सतवट छप्पन, नौ आठ नौ आठ बहत्तर, आठ आठ चौंसठ, आठ बार जाएगा, आठ आठ चौंसठ आएगा, कितना बचेगा? 6 बचेगा, 6 बचेगा ना, यहाँ 0 बचाएगा, कितनी बार जाएगा? आठ सत्ते छप्पन, सात बार जाएगा, छप्पन आएगा, 4 बचेगा, आठ पाँच चालीस, यानी कि इसको क्या ले सकते हैं, ये आठ पाँच चालीस, ये यहाँ पर 0 आ गया, इसको रिमाइंडर कहते हैं, शेषफल। तो ये आएगा 0.875, ये आ गई संख्या। ठीक है, अब मैं एक नंबर और लेता हूँ, एक बटे सात, सात से डिवाइड करो एक को, डिवाइड करके देखते हैं हम। सात को डिवाइड करेंगे, सात से डिवाइड करेंगे एक को, थोड़ा लेंदी जाएगा, ध्यान से देखिएगा, डिवाइड करते ही चले जाएंगे हम, नहीं जाएगा जीरो पॉइंट खिलाएंगे, जीरो खिलाएंगे, सात इक्कम सात, तीन जीरो सचौक अट्ठाईस, दो जीरो सात दूनी चौदह, छः जीरो सतवट छप्पन, चार जीरो सात, सात पन्ना पैंतीस, कितना आएगा? पाँच जीरो सात सते उनचास, एक जीरो, फिर दस आ गया, देखिए फिर रिपीट हो गया ना, फिर दस आएगा, फिर इस एक बार जाएगा, फिर सात जाएगा, फिर यही रिपीट हो जाएगा ना भाई। एक से स्टार्ट किया था, फिर एक आ गया नीचे, यहाँ एक आया ना, तो जीरो आपने खिलाया ना, तो फिर संख्या रिपीट होगी। तो आपने क्या देखा कि zero point one four two eight five seven repeat होगा ना। जब कोई नंबर रिपीट होता है ना तो उसके बाद बार लगा देते हैं, यानी कि ये जीरो पॉइंट इसके ऊपर बार लगा दीजिए। तो ऐसी भी संख्याएं हमारे पास हैं, ठीक है, कि भाई जो पूरी की पूरी कट जाती हैं, जो पूरी पूरी कटती नहीं है, बार बार रिपीट होती हैं, ऐसी भी संख्याएं हो सकती हैं कि जी one point one one zero one zero zero one zero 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 one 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 zero one, बता सकते हैं इसके बाद नंबर क्या आएगा, नहीं मालूम। तो इन तीन प्रकार की संख्याएं हमारे पास ये हैं, ऐसी भी संख्या है, ऐसी भी संख्या है और ऐसी भी संख्या है, पता नहीं कैसी कैसी संख्या है। तो इन संख्याओं के नाम कैसे रखे जाएं, तो उन्हीं नाम के बारे में हम बात करने जा रहे हैं। देखो देखो अगर ये संख्या है आपकी जो कभी खत्म नहीं होती है, ना खत्म होने को कहा जाता है नॉन टर्मिनेटिंग। क्या नाम इसका रखा जाएगा? नॉन टर्मिनेटिंग, कभी भी खत्म नहीं हो, लेकिन यह एंड का साइन है, ये लगातार रिपीट हो रही है, उसको रिपीटिंग या रिकरिंग कहते हैं। रिपीटिंग कह सकते हैं या रिकरिंग कहते हैं, रिकरिंग, रिकरिंग डेसिमल, ठीक है। तो जो नंबर ऐसे हो जो कभी खत्म ना हो, डेसिमल कभी खत्म ना हो, यानी कभी भी शेषफल उसका जीरो ना हो, रिमाइंडर जीरो ना हो और लगातार रिपीट हो, उन्हें non terminating and recurring decimal कहते हैं। और हिंदी में कहते हैं अनवसानी, अनवसानी, अनवसानी ये तो कहा जाता है नॉन टर्मिनेटिंग के लिए। और आवर्ती, आवर्ती दशमलव, ठीक है। अच्छा, हिंदी वाले बड़ा बड़े टफ वर्ड हैं, अनावसानी कभी आपने सुना नहीं होगा, टर्मिनेटिंग तो सुना होगा इन लोगों ने। तो ऐसे नंबर को कहा जाता है नॉन टर्मिनेटिंग एंड रिपीटिंग या रिकरिंग डेसिमल, ठीक है। अच्छा, दूसरा मैंने जो एग्जाम्पल दिया था सेवन बाई एट का, तो उसको जब हमने डिवाइड करके लिखा था तो जीरो पॉइंट एट सेवन फाइव आया था ना। अब डिवाइड करने हम जान ही रहे हैं, डायरेक्ट लिख रहे हैं, ठीक है। तो ये तो आपका कैसा हो गया, इसमें अगर डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर जीरो हो जाएगा ना, शेषफल जीरो हो गया था एक, तो इस डिवाइड किया था, तो यानी ये आपका Terminating decimal है। इसका नाम क्या होता है? टर्मिनेटिंग। टर्मिनेट मतलब खत्म हो जाना, Terminating decimal, ठीक है, यानी शांत हो जाना, तो इसको सांतदशमलव कहते हैं, सांतदशमलव। ये वो वाला शांत नहीं है, शांति से बैठो, ये सांतदशमलव हो गया, ठीक है। तो अगर ऐसा संख्या हो जहां पर डिवाइड के बाद एक समय रिमाइंडर जीरो हो जाए और आगे डिवाइड ना चले, उसको हम Terminating decimal या सांतदशमलव कहते हैं, ठीक है। तो ये आपका तो कभी खत्म ही नहीं हो रहा है, ना तो ना तो खत्म हो रहा है ना तो रिपीट हो रहा है, तो ये तो नॉन टर्मिनेटिंग है। ये पहली बात खत्म नहीं हो रहा है इसलिए नॉन टर्मिनेटिंग है, नॉन टर्मिनेटिंग है, यानी जिसको हम कहेंगे कि अनवसानी है, अनवसानी है। और ये नॉन रिकरिंग भी है, नॉन रिपीटिंग कह सकते हैं। ये नॉन रिकरिंग मतलब एंड अनावर्ती, अन आ, अनावर्ती, ठीक है। रिकरिंग नाम आपसे सुना होगा, पोस्ट ऑफिस में चुप्पे से मम्मी आरडी खुलाती हैं, हर महीने पैसा जमा करती हैं, वो रिकरिंग होता है, लगातार चलता रहता है, इसीलिए वहीं से वर्ड आया है रिकरिंग, या यहाँ से वहाँ गया है, जो आप समझ लीजिएगा, ठीक है। तो ये नंबर समझ में आ गए, ठीक है। अब हम बात यहाँ पर इन डेसिमल की नहीं करेंगे। अगर ये कहीं आ जाएंगे, इनका नाम पूछा जाएगा, भैया इनका नाम क्या है, जानते हो कहाँ रहते हैं, तो आप कहेंगे ये हे जानते नहीं हो, नॉन टर्मिनेटिंग है, नॉन रिकरिंग है, यहीं बगल में रहते हैं, बस। और सबके बारे में बात करेंगे हम, ठीक है। अच्छा, नोट करिए इसको।
अब जैसे रिकरिंग जो डेसिमल बताए ना, हमारे वन अपान थ्री हो तो zero point three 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 करके आएगा, और हमने कहा था जो रिपीट करेगा उसमें थ्री बार लगा देंगे, यानी यहाँ पर केवल रिपीट वाले एलिमेंट आ रहे हैं बाद में, जिसके पहले जीरो आ रहा है, जिसको प्योर रिकरिंग डेसिमल कहते हैं। मतलब डेसिमल के पहले, दशमलव के पहले कोई संख्या ना हो, जीरो से स्टार्ट हो, ठीक है, इसको शुद्ध आवर्ती दशमलव कहते हैं। लेकिन अगर ट्वेंटी को सिक्स से डिवाइड करोगे ना तो पहले थ्री आ जाएगा, फिर पॉइंट थ्री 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 आएगा, मतलब डेसिमल के पहले भी नंबर एक आ गया, तो इसको मिक्स्ड रिकरिंग डेसिमल या मिश्रित आवर्ती दशमलव कहा जाता है, ठीक है। अच्छा, इसका मतलब ये हुआ कि अगर ऐसी संख्या लिखी हुई है तो भैया इसको ये लिखा जा सकता है, यानी इसको पी अपान क्यू के रूप में लिखा जा सकता है ना। जैसे ये संख्या लिखी है two point one one zero one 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 zero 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 one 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 one, इसको नहीं लिख सकते हम पी अपान क्यू के रूप में, हमको मालूम नहीं क्या है। लेकिन ऐसी संख्या को तो लिखा जा सकता है ना, क्योंकि इसी से हम ये लेकर के आए हैं। तो अगर आपको संख्या ऐसी दी होगी तो आप इसको लाएंगे कैसे? तो हम दो प्रकार के क्वेश्चन, दो तीन तरीके के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, कुछ एग्जाम्पल देंगे। अभी एक्सरसाइज हम नहीं बता रहे हैं, अभी केवल Introduction कर रहे हैं, इसलिए हमने वहाँ इंट्रो यूज़ कर दिया है कि इसका Introduction दिया जा रहा है, ठीक है। अब कुछ एग्जाम्पल हम डिस्कस करने जा रहे हैं। देखिए देखिए जैसे हमने कहा जीरो पॉइंट थ्री बार को पी अपान क्यू के रूप में लिखो भाई, रिप्रेजेंट मतलब निरूपित करो। इतनी इंग्लिश आपको आती है, इसलिए ज़्यादा हम हिंदी में नहीं जा रहे हैं। ज़रा तरीका समझिएगा, तरीका क्या होता है। जिसको हमें रिप्रेजेंट करना होता है, निरूपित करना होता है, उसको x मान लेते हैं। क्या आएगा? Zero point three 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 three, कितनी बार, जितना तुम्हारा मन हो, ठीक है। जैसे पेपर में आप क्वेश्चन कर रहे हैं, नहीं समझ में आ रहा है तो लिखते जाओ three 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 three, तीन घंटे का दिक्कत है, दो चार कॉपी भरो जा करके। अब जरा सावधान कि डेसिमल के बाद, दशमलव के बाद कितनी संख्याएं रिपीट हो रही हैं? एक, है ना। तो आप इसमें अगर एक संख्या रिपीट हो रही है तो एक पे एक जीरो, इससे मल्टीप्लाई करेंगे। अगर यहाँ दो संख्याएं रिपीट होती तो हम इससे मल्टीप्लाई करते, तीन संख्याएं होती तो इससे मल्टीप्लाई करते, इसको ध्यान रखिएगा। यानी दोनों तरफ किससे मल्टीप्लाई करेंगे? क्योंकि संख्या एक रिपीट हो रही है तो टेन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो आप कहेंगे multiplying, multiplying both the side, ये पूरा लिख दे, नहीं कहेंगे मल्टीप्लाइंग स्पेलिंग गलत है, अरे वो ठीक है, प्लाइंग फिर गड़बड़ हो गई है, अरे ठीक है, both the side by ten, both the sides by ten, दोनों पक्षों को दस से गुणा करने पर, दस से गुणा करने पर मल्टीप्लाई करना आपको आता होगा, वो नहीं सिखाने जा रहे हैं। इसमें मल्टीप्लाई करोगे तो टेन एक्स आ जाएगा, और इसमें जब करोगे तो दशमलव एक अंक बाद शिफ्ट हो जाएगा, तो हो जाएगा three point three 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 tick tick tick, equation number two. समझ में आ गई बात? अब क्या करेंगे, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो, सब्ट्रैक्टिंग इक्वेशन वन एंड टू, समीकरण एक और दो को घटाने पर, दो को घटाने पर, ये ध्यान रखिए हमने समीकरण एक में दो को घटाने पर नहीं कहा है, हमने ये नहीं कहा इक्वेशन वन में टू को माइनस करिए, हमने कहा वन टू को माइनस कर दीजिए, जिसमें जिसको चाहो माइनस करो। तो माइनस करने में चूंकि बड़े को ऊपर लिखा जा सकता है तो पहले ये लिखेंगे हम टेन एक्स, और इसको इधर क्या आएगा three point three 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 three, जितनी बार चाहो लिखो, और यहाँ एक्स लिखेंगे तो zero point three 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 ten so on. जब माइनस करोगे तो यहाँ पर नाइन एक्स आ जाएगा और यहाँ थ्री बचेगा और इसके बाद जीरो हो जाएगा, सब संख्याएं कट जाएंगी। अब आप कहेंगे अब पाँच लिखी होती तो एक और लिख दो नीचे, क्या दिक्कत है, जितनी वहाँ उतनी यहाँ लिखो, वो तो आपके हाथ में है ना। तो जब x की वैल्यू निकालोगे तो कितना आएगा, तीन बटे नौ, तीन से कट जाएगा, x का मान क्या आएगा एक बटे तीन। अभी स्टार्टिंग में मैंने एक बटे तीन को ही तो लिखा था ना, तो इस प्रकार से अगर इस प्रकार से नंबर दिया है, नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग डेसिमल दिया है, अनावर्ती यानी आवर्ती दशमलव दिया है, तो इसको पी अपान क्यू के फॉर्म में लिखने का ये तरीका होता है, यही तरीका होता है। ठीक है, नोट करिए इसको। देखिए अब इन्होंने कहा जीरो पॉइंट थ्री फोर बार, देखो दशमलव के पहले तो कोई नंबर है नहीं, तो, तो प्योर डेसिमल हो गया है ना, प्योर रिकरिंग हमने बताया था अभी। और ये थ्री फोर जो है रिपीट हो रहे हैं। तो तरीका हमने क्या बताया, इसको एक्स मान लेंगे, क्या लिखेंगे zero point three four three four three four, कितनी बार, जितनी मन चाहो लिखो। अब क्या तरीका होता है, अभी हमने कहा अगर दो नंबर रिपीट होते हैं तो आपको दो जीरो यानी कि हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, तो multiplying both the sides by hundred, तो हंड्रेड से करोगे तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा हंड्रेड एक्स। यहाँ क्या होगा, जो डेसिमल है ना, दो अंक खिसक जाएगा उधर, तो क्या बन जाएगा thirty four point three four three four ऐसे लिखो। आप क्या करेंगे, इन दोनों इक्वेशंस को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, सब्ट्रैक्टिंग इक्वेशन वन एंड टू। तो हमने वन बाई टू नहीं लिखा, ये हिंदी में लिख लेंगे ना, समीकरण एक और दो को घटाने पर। तो हंड्रेड एक्स पहले करेंगे, इधर क्या आएगा thirty four point three four three four tick tick tick, और यहाँ एक्स बराबर क्या लिखेंगे zero point three four three four tick tick tick, minus करोगे यहाँ निन्यानवे एक्स आएगा, यहाँ पर थर्टी फोर आएगा, एक्स का मान क्या हो जाएगा thirty four upon ninety nine. समझ में आई बात? तो ये एक तरीका होता है कि नंबर्स को कैसे, जो रिकरिंग डेसिमल होते हैं, आवर्ती दशमलव होते हैं, उसको कैसे पी अपान क्यू के फॉर्म में लिखा जा सकता है। ठीक है, नोट करें।
क्वेश्चन है 0.235 बार, जो 35 है ना उस पर बार लगा हुआ है। बार मतलब बाल नहीं, हाँ पता चला उन्हें बाल लगे हुए हैं, मतलब ये क्या है, ऐसा नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ, हमने क्या तरीका बताया, हमने कहा इसको x मान लो और क्या कर दो, 3535 को, सॉरी 2 तो अकेला रहेगा और केवल रिपीट कौन होगा, 35 35 35 टिक टिक टिक। ये जरा यहाँ पर अलग अलग टीचर को बताने का तरीका अलग अलग होता है, आंसर सबका एक निकलता है, हमारा अपना तरीका है, किसी और टीचर का दूसरा तरीका हो सकता है, जरा समझिएगा। जो नंबर रिपीट नहीं हो रहा है, ध्यान से समझिएगा, हम फिर बता रहे हैं अलग अलग टीचर का तरीका अलग अलग है। जो नंबर रिपीट नहीं हो रहा है वो है दो, अकेला है ना, इसको पहले दशमलव के पहले ले आओ, डेसिमल के पहले ले आओ। ये पहले कैसे आएगा, बोले वेरी सिंपल, ये पॉइंट हटाएंगे, यहाँ लगा देंगे, पेन हमारा कॉपी हमारी। अरे नहीं भाई, ये तरीका नहीं होता है। कैसे ही आएगा, इसको लाने के लिए पॉइंट को यहाँ लगाना पड़ेगा और पॉइंट को यहाँ लगाने के लिए क्या करना पड़ेगा, टेन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो मल्टीप्लाइंग बाई टेन, मल्टीप्लाइंग किसको, इक्वेशन वन बाई टेन। अब आप कहेंगे आप तो अभी बता रहे थे कि अगर दो नंबर रिपीट होंगे तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, तो साथ में हमने ये बताया ना जो रिपीट नहीं हो रहा है उसको पहले हम लेके आ रहे हैं। तरीके अलग अलग टीचर के अलग अलग हैं, कंफ्यूज मत होना। तो इसको टेन से मल्टीप्लाई कर दिया हमने, तो क्या आएगा two point three five three five three five, ये आ गया। अब इसका काम खत्म। यहाँ पे देखो रिपीट कितने हो रहे हैं, दो। अब इसको मल्टीप्लाई करो, दो रिपीट हो रहे हैं किससे करोगे, हंड्रेड से। मल्टीप्लाइंग इक्वेशन टू बाई हंड्रेड, यहाँ लिख देंगे ना, दस से गुणा करने पर, दस से गुणा करने पर समीकरण एक को, यहाँ सौ से गुणा करने पर, इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करो, तो हंड्रेड से करोगे तो यहाँ थाउजेंड हो जाएगा ना, एक जीरो जब पहले से लिखा हुआ है, और डेसिमल कहाँ खिसकेगा, दो डिजिट उधर जाएगा, two point sorry two three five point three five three five, ये रिपीट हो रहा है। अब इन दोनों इक्वेशंस को माइनस करो, सब्ट्रैक्टिंग इक्वेशन टू एंड थ्री, समीकरण दो और तीन को घटाने पर, तो पहले ये एक्स भी लिखा हुआ है, पहले इसको लिखोगे थाउजेंड एक्स, ये क्या आएगा two thirty five point three five three five, और ये क्या है, ये है टेन एक्स, ये क्या आएगा two point three five three five. Minus करने की कोशिश करो, तो अगर आप एक हज़ार में दस माइनस करो कितना आएगा, नौ सौ नब्बे आएगा, तो ये नौ सौ नब्बे एक्स होगा, यहाँ कितना आएगा दो सौ तैंतीस, उधर जीरो हो जाएगा, तो एक्स का मान क्या आ गया दो सौ तैंतीस बटे नौ सौ, नौ सौ नब्बे। अगर ये किसी से कट रहा है तो ठीक है, वरना यही आंसर है, कट नहीं रहा शायद, समझ में आई बात नहीं आई। तो ये तरीका होता है किस प्रकार से डेसिमल उसमें आप लिखते हैं, है ना।
तो ये एक्सरसाइज 1.3 का जो Introduction पार्ट है ये हमने बात की। अब चूंकि वीडियो अगर हम एक्सरसाइज को भी इसमें शामिल करते हैं तो लेंदी हो जाएगा, तो पहले तो इतनी क्वेश्चन लगाइएगा, इसके बाद आप यहाँ चाहो तो पॉइंट जीरो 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 कर सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है, क्या करोगे लिख करके, ठीक है, इतना ही ठीक है। ठीक है, राइटिंग थोड़ा गंदी है लेकिन फिर भी हमने समझाने की कोशिश की है। अगर आपको लगे कि आपके कुछ काम का वीडियो है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। रेगुलर वीडियो हम कोशिश करते हैं, डालते रहते हैं, class 11 12 physics math 9 10th mathematics, तो हमें लगता है आपके लिए हेल्पफुल होगा। ओके, नमस्कार।